30 अगस्त से नेपाल और पाकिस्तान के बीच में मुकाबला खेला जाएगा asia cup 2023 के लिए। आपको बता दें कि babar azam जो कि पाकिस्तान के कप्तान हैं, उन्होंने इस मुकाबले से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है और उसमें उन्होंने इंडिया और पाकिस्तान के मैच के बारे में बयान दिया और इंडिया और नेपाल के बारे में बहुत सारी बातें करी हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि babar azam ने इंडिया और पाकिस्तान के बारे में क्या कहा। उनसे पूछा गया कि, अ, इंडिया और पाकिस्तान के जो बीच में मुकाबला होने वाला है उसके लिए आपकी कितनी ज़्यादा प्रिपरेशन है। तो babar azam ने बोला कि देखिए, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो मैच होता है हमेशा ही हाई इंटेंसिटी मैच हमें दोनों देशों के बीच में देखने को मिला है और उसके बाद से हमारी जो प्रिपरेशन है वो पूरी बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है प्रिपरेशन इंडिया के खिलाफ भी। लेकिन फिलहाल हमारा जो मेन फोकस है वो है नेपाल के खिलाफ जीतना, क्योंकि नेपाल को भी हम ऐसे नहीं ले सकते कि वो छोटी टीम है, क्योंकि नेपाल के खिलाफ भी जो है हमारी तैयारी पूरी है और हम ऐसे देख रहे हैं कि नेपाल को भी हम कड़ी टक्कर दें और नेपाल भी हमें कड़ी टक्कर दे। एक हेल्दी कंपटीशन की तरफ हमारा रुख है कि दोनों ही टीमों के बीच में एक हेल्दी कंपटीशन देखने को मिले। और साथ ही साथ उनसे पूछा गया कि, अ, पाकिस्तान जो है वो asia cup का होस्ट है, लेकिन पहली बार हाइब्रिड मॉडल पर ये मैच जो है वो करवाया जा रहा है। इसके लिए पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, पाकिस्तान के प्लेयर्स को, क्योंकि देखा जाए तो ट्रैवलिंग के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है पाकिस्तान के प्लेयर्स को। तो babar azam ने बोला देखिए, एज अ प्रोफेशनल प्लेयर हम हर सिचुएशन के लिए रेडी रहते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि, अ, अगर पाकिस्तान में मेरे हिसाब से देखा जाए तो अगर पाकिस्तान में सारे मैचेस होते तो सबसे ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि देखा जाए तो ट्रैवलिंग का जो टाइम होता है वो आपको प्रैक्टिस के लिए मिल जाता है, ट्रैवलिंग का टाइम आपका खर्च नहीं होता, आपके लिए आपको प्रैक्टिस के लिए सबसे ज़्यादा टाइम मिल जाता है, नेट सेशन के लिए टाइम मिल जाता है। लेकिन ऐसे हमारा जो टाइम है वो ट्रैवलिंग के लिए किल हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, उसके लिए एज अ प्रोफेशनल प्लेयर हम हर सिचुएशन के लिए तैयार रहते हैं। फिर उनसे पूछा गया कि आपकी जो प्रिपरेशन है वो किस तरह है बाकी सारी टीमों के अगेंस्ट, तो उन्होंने यही बोला, बार बार उन्होंने यही बोला कि अफगानिस्तान के खिलाफ जैसा हमने परफॉर्म किया, जैसा हमारे प्लेयर्स ने परफॉर्म किया है और जो मोमेंटम हम कैरी कर रहे हैं अफगानिस्तान के खिलाफ किया है, वही मोमेंटम वही परफॉर्मेंस हम आगे सारे asia cup के मैचेस के लिए कैरी करें और उसी तरह की परफॉर्मेंस दिखाएं। तो ये थी babar azam की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बाकी आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है asia cup 2023 के मैचेस के लिए और आपको क्या लगता है कि नेपाल पाकिस्तान को हरा पाएगी या फिर पाकिस्तान नेपाल को हराएगी? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मैं ज़रूर बताएं और साथ साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।